नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है WellSoon Pharmacy में, जहां पर हम सर्व करते हैं हैप्पीनेस। दोस्तों, आज हम आपके लिए लेकर आए हैं एक लोशन जो काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है आपके लिए। तो हम इसमें देखेंगे, इसकी पैकिंग देखेंगे, इसको कौन कंपनी बनाती है, कितने एमएल में ये आपको देखने के लिए मिल जाता है, इसके साल्ट के बारे में बात करेंगे, वो आपकी बीमारी में कैसे काम करती है, इसके प्राइस के बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे देख लेते हैं, ये कुछ इस तरीके की इसकी पैकिंग है। ये एक सौ पैंसठ रुपये एम आर पी के साथ आपको देखने के लिए मिल जाता है। एक्सपायरी डेट देख कर ही आपने ये लेना है। इसको बनाने वाली कंपनी है साइकोट्रॉपिक्स इंडिया लिमिटेड। एक सौ पैंसठ रुपये का ये आता है और पचास एम एल इसमें देखने के लिए मिल जाता है। इसके साल्ट की बात करेंगे तो इसमें आपको कीटोकोनाजोल, कोल्टार, सैलिसिलिक एसिड और केड ऑयल आपको देखने के लिए मिल जाता है। ये, ये अगर मैं इसकी परसेंटेज की बात करूं तो ये इंडियन फार्माकोपिया के तहत जो है बनाया जाता है। दो percent weight by volume ketoconazole है, कोल्टार दो परसेंट है, सैलिसिलिक एसिड भी दो परसेंट है और केड ऑयल इसमें तीन परसेंट है। और एक्वस बेस इसके अंदर जितनी ज़रूरत है उसके हिसाब से इसमें डाला गया है, यानी क्वांटिटी सफिशिएंट डाला गया है। अगर मैं इसके इंडिकेशन की बात करूं तो ये बेसिकली जो fungal infection हो जाता है हमारे को उसमें काम आता है। ये देखिए एक रेड स्ट्रिप आपको दिखाई दे रही है, तो ये आपको प्रेस्क्रिप्शन पे ही मिलेगा। ये शेड्यूल एच कैटेगरी का ड्रग माना जाता है, ठीक है। बच्चों की पहुंच से दूर रखना है, डायरेक्ट सनलाइट से भी दूर रखना है इसको आपने, ठीक है। और जो है ठंडे स्थान पर आपने ये रखना होता है। अब मैं बात कर लेता हूँ, ये जो कीटोकोनाजोल होता है ये बेसिकली करता क्या है, तो जो हमारे स्कैल्प वगैरह में जो fungal infection हो जाता है कहीं पे भी, जो इचिंग जो हो जाती है, ठीक है, या जो जो खिलाड़ी होते हैं उनके जो पंजे के उंगलियों के बीच में जो इन्फेक्शन हो जाता है उसको ये ठीक करता है। ये क्या करता है, जो फंगल के जो सेल होते हैं उसकी मेम्ब्रेन जो होती है उसके साथ में उससे लड़ता है और उनको ख़त्म कर देता है, उसकी ग्रोथ को ख़त्म कर देता है। रिंग वोम, ठीक है, होता है। और इनर थाइस में जो हमारे जो fungal infection हो जाता है या प्राइवेट पार्ट में हमारे जो इन्फेक्शन हो जाता है उसमें ये काफ़ी काम आता है। तो अब अगर हम अगर इसके यूज़ की बात करें तो इसको क्या करना है, जहाँ पे भी आपको fungal infection हुआ है आपने उसको गीला कर लेना है और अच्छे से साफ करके ये लोशन आपने वहाँ पे लगा लेना है। और मैं आपको यहाँ पे कहूँगा कि आपने इसको जो है आ, मतलब तीन से चार घंटे उसको लगा के रखना है, उसके बाद ही साफ़ करना है। साबुन वगैरह आप जो है यूज़ ना करें उस एरिया में, ना ही किसी तरीके की और क्रीम वहाँ पर यूज़ करें। अगर मैं साइड इफ़ेक्ट की बात करूँ तो आपको उस एरिया में बर्निंग हो सकती है, इरिटेशन हो सकती है, रेडनेस हो सकती है, या वहाँ से जो है खाल की पपड़ी भी उतर सकती है। तो दोस्तों ऐसी ही वीडियो देखने के लिए आप हमें सब्सक्राइब कर लीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।